किसे भी बिजनस को शुरू करने के लिए तीन सिंपल चीजों को जानना ज़रूरी होता है. पहला, अपने प्रोड़क को अच्छे से जानो. दूसरा, आपके कस्टमर को पहचानो. और तीसरा, अपने अंदर सफल होने की तीवर इच्छा को जगाए रखो. ऐसी ही इच्छा को बरकरार रखते हुए, आइडियल ग्रूप आज सफलता के नए शिखर पर पहुँच चुका है. आइडियल ग्रूप आज देश की रिजिट प्लास्टिक पैकेजिंग का मैनुफेक्ट्रिंग और सप्लाई करने वाली देश की एक अग्रनी कंपनी बन चुका है. जहाँ पे एडिसिव, पेंट, एग्रो, केमिकल्स, कॉस्मेटिक्स, लूब्रिकंट्स और एडिबल ओयल जैसी प्रोड़ेक्स के स्टोरिज के लिए इंडिस्ट्रियल पैकेजिंग कंटिनर्स बनाय जाते हैं. तीस साल का विशाल अनुभव रखने वाली इस कंपनी की नीव रखी गई थी 2002 में. कंपनी के डिरेक्टर प्रफुल बगासिया ने सूरत में उस समय अकेले ही प्लास्टिक इंडिस्ट्री में हैंड मोल्डिंग मशीन से प्लास्टिक के बार्ट्स बनाने शुरू किये थे उसके बाद 2012 में उन्होंने विपुल मेंटपरा के साथ मिलकर आइडिल ग्रूप की शिरुआ की. बाद में 2017 में उनके साथ एक और पातनर गौरव गोपानी भी जुड़े और तीनों मिलकर आज पूरे आइडिल ग्रूप को मैनेज कर रहे हैं. कमपनी का मैनुफेक्ट्रिंग यूनिट गुजरात की सूरत में आया हुआ है, जो की करीब 25,000 स्वेर फीट के एरिया में फैला हुआ है. यह यूनिट फुली फरनिश्ट और आटोमेटिड है, जहां पर अध्यतन टेकनलोजी वाली सारी लेटिस मशीने और मैनुफेक्ट मैनुफेक्ट्रिंग टेकनलोजी है. कमपनी के मैनुफेक्ट्रिंग यूनिट को अलग-अलग यूनिट में डिवाइड किया गया है, जैसे की प्रोडक्शन यूनिट, आर इंडी डिपार्टमेंट, पॉलिटी कंट्रोल, टूल रूम फैसिलिटी और फुली आटोमाटिक मशीन के साथ स्क्रिन प्रिंटिंग फैसिलिटी. मटिरिल्स को मोल्ड करने की प्रोसेस होती है, जिसमें मटिरिल्स को मशीन के द्वारा मेल्टिंग किया जाता है. कंपनी के पास सभी प्रकार की मोल्डिंग टेक्नीक्स है जिसमें वर्टिकल और होरिजॉन्टल इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन्स एवं ब्लो मोल्डिंग मशीन्स है यहाँ पर रौ मटीरियल को लाना, कंटेनर बनाना और उसका वजन करना इन सारी शुरुआती प्रोसेस में प्रड़क्ट क्वालिटी पे वर्कर के द्वारा खास ध्यान दिया जाता है उसके बाद भी ड्रॉप टेस्टिंग, लोडिंग केपैसिटी टेस्टिंग, फिनिशिंग और लिकेजिन तक की सारी प्रोसेस को अंत तक स्ट्रिक्टली मेजर किया जाता है कंटेनर या बॉटल्स तयार होने के बाद उन पर प्रिंटिंग का काम किया जाता है इसके लिए कमपनी में अध्यतन टेकनलोजी की प्रिंटिंग टेखनीक्स हैं जैसे की HTML टेकनलोजी, IML टेकनलोजी विद रोबोट और CMY गे टेकनलोजी प्रिंटिंग होने के बाद प्रिंटिंग की क्वालिटी ठीक से जाजी जाती है उसके बाद पैकेजिंग का काम होता है, अंत में लोडिंग का काम शुरू किया जाता है, और फिर उन्हें डिस्पैच किया जाता है. कमपनी के द्वारा इंडिया में सौ से भी ज्यादा शहर और बारा अलग-अलग स्टेट्स में प्रोडक्ट सप्लाई किये जाते हैं, इसके अलावा फॉरिन में भी कई जगहों पर प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट किये जाते हैं. दो हजार उन्नीस में कमपनी में एडिबल ओयल कंटेनर के लिए स्क्वेर बकेट बनाएं. 42 लीटर की स्क्वेर बकेट बनाने वाली ये इंडिया की पहली कमपनी है. यहां 100 एमिल से लेकर 40 लीटर तक की स्क्वेर कंटेनर बनाई जाती है. यह कह सकते हैं कि स्क्वेर कंट प्रिंट के लिए ज्यादा स्पेस मिलती है। युनिक स्क्वेर स्पेस है जो मौडन ट्रेंड के अनुसार तिन और ब्लो मॉल्डिल पैक्स से अच्छा और अट्रेक्टिव डिस्प्ले माना जाता है। 2014 से Ideal Eco Environment Project पे कमपनी काम कर रही थी जिसमें उनकी सोच Plastic Waste Free India Mission में योगदान देने की थी। इस प्रोजेक्ट के अंतरगत इन्होंने 2017 में Plastic Waste को यूज़ करके Ideal Eco Tiles बनाई। Ideal Group को अपनी इनोविटिव सोच और सोसाइटी को किये गए अपने योगदान के लिए कई सारे अवाड से भी नवाजा गया है। और ऐसे ही आगे भी Ideal Group देश के अध्योगिक विकास में अपना योगदान देती रहेंगे और चुड़े रहेंगे।